State Bank of India में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम आपको बता रहे हैं Saral Account के तहत eTDR या eSTDR खोलना। यदि आप eTDR या eSTDR खोलना चाहते हैं तो उसके लिए ऑनलाइन SBI में लॉगिन करके ई Fixed Deposit टैब पर क्लिक करें। जिस अकाउंट को डेबिट करके आप eTDR या eSTDR बनाना चाहते हैं उसे सिलेक्ट करें। चूंकि यह हमारा एक ही अकाउंट है तो वो ऑलरेडी सिलेक्टेड है। जितने अमाउंट से eTDR या eSTDR बनाना हो वो अमाउंट यहाँ पर डालें। ध्यान रखें कि आप मिनिमम 1000 रुपीस से eTDR या eSTDR बना सकते हैं। कितनी अवधि पर कितना इंटरेस्ट प्राप्त होगा वो जानने के लिए डोमेस्टिक टर्म डिपॉजिट पर क्लिक करें। यहाँ दी गई लिंक पर क्लिक करें। अब interest rate पर क्लिक करें। यहाँ डिपॉजिट रेट में जाकर डोमेस्टिक टर्म डिपॉजिट पर क्लिक करें। यहाँ पर अवधि दी हुई है और यहाँ पर पब्लिक और सीनियर सिटीजन्स के लिए एग्जिस्टिंग और रिवाइज्ड interest rates दिए हुए हैं। इसे पढ़कर समझकर क्लोज कर दें। यहाँ पर दो तरह के टर्म डिपॉजिट हैं, STDR और TDR। यदि आप चाहते हैं कि सिलेक्टेड इंटरवल में आपको इंटरेस्ट मिलता रहे तो उसके लिए TDR select करें। पर ध्यान रखें कि यदि आप 180 दिन या उससे कम दिनों के लिए TDR बनाते हैं तो आपको मैच्योरिटी पर ही इंटरेस्ट प्राप्त होगा। और यदि आप 181 डेज से 365 डेज के बीच की अवधि के लिए TDR बनाते हैं तो आपको इंटरेस्ट क्वार्टरली प्राप्त होगा। यदि आप एफडी के मैच्योर होने पर इंटरेस्ट प्राप्त करना चाहते हैं तो STDR ऑप्शन सिलेक्ट करें। यहाँ हम STDR select कर रहे हैं। आप कितनी अवधि के लिए एफडी बनाना चाहते हैं वो यहाँ से सिलेक्ट करें। ध्यान रहे कि आप एफडी मिनिमम सेवन डेज और मैक्सिमम टेन इयर्स के लिए बना सकते हैं। कुछ दिनों की एफडी बनाने के लिए डेज चुनें। यदि कुछ वर्ष, महीने और दिनों के लिए एफडी बनाना हो तो ईयर्स, मंथ्स, डेज ऑप्शन चुनें। और यदि आप किसी पर्टिकुलर डेट पर एफडी की मैच्योरिटी चाहते हैं तो इस ऑप्शन को चुनें। हम यहाँ पर ईयर्स, मंथ्स, डेज ऑप्शन चुन रहे हैं। अब जितने साल, महीने और दिनों के लिए आप एफडी बनाना चाहते हैं वो यहाँ से चुनें। हम चुन रहे हैं सिक्स मंथ्स। यदि आप चाहते हैं कि प्रिंसिपल अमाउंट और इंटरेस्ट मिलाकर जो अमाउंट आपको मैच्योरिटी पर मिलेगा वो वापस ऑटो रिन्यू हो जाए तो इसे सिलेक्ट करें। और अगर आप चाहते हैं कि प्रिंसिपल अमाउंट मैच्योरिटी पर ऑटो रिन्यू हो जाए और एफडी का इंटरेस्ट आपके अकाउंट में जमा हो जाए तो इसे सिलेक्ट करें।
और यदि आप चाहते हैं कि प्रिंसिपल अमाउंट और इंटरेस्ट दोनों मैच्योरिटी पर आपके अकाउंट में जमा हो जाएं तो इसे सिलेक्ट करें। यहाँ नीचे कुछ महत्वपूर्ण बातें लिखी हैं, आप इन्हें पढ़ लें और फिर टर्म्स एंड कंडीशंस पढ़ने के बाद I accept the terms and condition option को सिलेक्ट करें और सबमिट पर क्लिक करें। डिटेल्स को वेरीफाई करें और कंफर्म करने के लिए प्रोसीड पर क्लिक करें। यहाँ पर ट्रांजैक्शन पासवर्ड डालें और फिर कंफर्म पर क्लिक करें। आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर हाई सिक्योरिटी पासवर्ड आया होगा, उसे यहाँ डालकर कंफर्म पर क्लिक करें। हमने एफडी बनाने के लिए जो ऑनलाइन रिक्वेस्ट की थी वो एक्सेप्ट हो गई है। यहाँ पर रेफरेंस नंबर और पूरी डिटेल दी हुई है। नीचे व्यू eTDR, eSTDR पर क्लिक करने पर आपको अपनी एफडी की पूरी जानकारी मिल जाएगी, जैसे एफडी अकाउंट नंबर क्या है, उसकी अवधि, interest rate इत्यादि। यदि आप इसे पीडीएफ फॉर्मेट में सेव करना चाहते हैं या प्रिंट लेना चाहते हैं तो वो यहाँ से कर सकते हैं।